हाय दोस्तों, नमस्कार। मैं राहुल कुमार स्वागत करता हूं हमारे इस यूट्यूब चैनल electrician PRATISHTHAN पर। हमने आप सबके लिए क्वेश्चन बैंक सीरीज शुरू किया है, जिसमें हम लोग ITI के पिछले परीक्षाओं में पूछे गए प्रश्नों को देख रहे हैं। यदि आप electrician फर्स्ट ईयर या सेकेंड ईयर में हैं तो हमारे इस चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करें, क्योंकि जो भी क्वेश्चन आता है वो पिछले परीक्षाओं में पूछे गए प्रश्नों को ही दोबारा से रिपीट किया जाता है। तो यह वीडियो electrician फर्स्ट ईयर का पांचवा वीडियो है। यदि आप पिछले वीडियो को नहीं देखा है तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दे रहा हूं, आप जा कर के उसे अवश्य देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं बेसिक इलेक्ट्रिकल प्रैक्टिस के प्रश्नों को, जिसमें हम लोग 40 प्रश्नों को देखेंगे जो पिछले परीक्षाओं में पूछे गए हैं। पहला क्वेश्चन है, तांबा का एक परमाणु में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? ऑप्शन क 29, ऑप्शन ख उनचालीस, ऑप्शन ग उनचास, ऑप्शन घ उनसठ। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन क 29। दूसरा नंबर क्वेश्चन है, एक जूल प्रति सेकेंड डैश है। ऑप्शन क एक वोल्ट, ऑप्शन ख एक एम्पियर, ऑप्शन ग एक वाट, ऑप्शन घ एक ओम। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ग एक वाट। तीसरा नंबर क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय पद्धति में ऊष्मा की इकाई को डैश में व्यक्त किया जाता है। ऑप्शन क कैलोरी, ऑप्शन ख सेंटीग्रेड, ऑप्शन ग जूल, ऑप्शन घ सेल्सियस। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ग जूल। चौथा नंबर क्वेश्चन है, शक्ति की इकाई क्या है? ऑप्शन क किलोवाट, ऑप्शन ख वाट घंटा, ऑप्शन ग वाट, ऑप्शन ग किलोवाट, ऑप्शन घ किलोवाट घंटा। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ग किलोवाट। पांचवा नंबर क्वेश्चन है, कॉपर चालकता की प्रतिरोधकता का मान क्या है? ऑप्शन क एक दशमलव सात दो माइक्रो ओम मीटर, ऑप्शन ख एक दशमलव सात तीन ओम प्रति सेंटीमीटर, ऑप्शन ग एक दशमलव सात दो माइक्रो ओम प्रति मीटर, ऑप्शन घ एक दशमलव सात दो माइक्रो ओम प्रति सेंटीमीटर। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन घ एक दशमलव सात दो माइक्रो ओम प्रति सेंटीमीटर। छठा नंबर क्वेश्चन है, विशिष्ट प्रतिरोध का एसआई इकाई क्या है? ऑप्शन क ओम प्रति सेमी, ऑप्शन ख ओम मीटर, ऑप्शन ग माइक्रो ओम सेमी, ऑप्शन घ ओम मीटर।
इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ख ओम मीटर। सात नंबर क्वेश्चन है, कौन सी विद्युतीय युक्ति माध्यम प्रतिरोध का उदाहरण है? ऑप्शन क शंट प्रतिरोध, ऑप्शन ख हीटर प्रतिरोध, ऑप्शन ग संपर्क प्रतिरोध, ऑप्शन घ आर्मेचर वाइंडिंग प्रतिरोध। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ख हीटर प्रतिरोध। आठ नंबर क्वेश्चन है, विद्युतीय ऊर्जा का व्यावसायिक इकाई क्या है? ऑप्शन क मेगावाट, ऑप्शन ख किलोवाट घंटा, ऑप्शन ग वाट घंटा, ऑप्शन घ वाट सेकेंड। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ख किलोवाट घंटा। नौ नंबर क्वेश्चन है, प्रति डिग्री सेंटीग्रेड तापमान वृद्धि से प्रतिरोध प्रति ओम में वृद्धि डैश है। ऑप्शन क धनात्मक तापमान गुणांक, ऑप्शन ख तापमान में वृद्धि, ऑप्शन ग रैखिक गुणांक, ऑप्शन घ ऋणात्मक तापमान गुणांक। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन क धनात्मक तापमान गुणांक। दस नंबर क्वेश्चन है, किस द्रव की ऋणात्मक तापमान गुणांक हो सकती है? ऑप्शन क टंगस्टन, ऑप्शन ख यूरेका, ऑप्शन ग कार्बन, ऑप्शन घ नाइक्रोम। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ग कार्बन। ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, ऋणात्मक तापमान गुणांक का उदाहरण कौन सा पदार्थ है? ऑप्शन क कॉपर, ऑप्शन ख नाइक्रोम, ऑप्शन ग एल्युमिनियम, ऑप्शन घ माइका। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन घ माइका। बारह नंबर क्वेश्चन है, ओम के नियम के कथन के अनुसार परिपथ में धारा डैश के सीधे समानुपाती होती है। ऑप्शन क वोल्टेज, ऑप्शन ख प्रतिरोध, ऑप्शन ग तापमान, ऑप्शन घ विशिष्ट प्रतिरोध। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन क वोल्टेज। तेरह नंबर क्वेश्चन है, कौन सा नियम बताता है कि बंद परिपथ में धारा, वोल्टेज और प्रतिरोध अचर ताप पर होता है? ऑप्शन क किरचॉफ का धारा नियम, ऑप्शन ख ओम का नियम, ऑप्शन ग किरचॉफ का वोल्टेज नियम, ऑप्शन घ प्रतिरोध का नियम। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ख ओम का नियम। चौदह नंबर क्वेश्चन है, कौन सा नियम बताता है कि प्रत्येक बंद परिपथ में सभी वोल्टेज ह्रास का योग शून्य के बराबर होता है? ऑप्शन क ओम का नियम, ऑप्शन ऑप्शन ख किरचॉफ का धारा नियम, ऑप्शन ग किरचॉफ का वोल्टेज नियम, ऑप्शन घ कूलम का नियम। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ग किरचॉफ का वोल्टेज नियम। पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, कौन सा नियम बताता है कि किसी जंक्शन पर मिलने वाली सभी धाराओं का योग शून्य के बराबर होता है? ऑप्शन क ओम का नियम, ऑप्शन ख किरचॉफ का धारा नियम, ऑप्शन ग किरचॉफ का वोल्टेज नियम, ऑप्शन घ कूलम का नियम। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ख किरचॉफ का धारा नियम। सोलह नंबर क्वेश्चन है, जब धारा चालक से प्रवाहित होती है तो यह गर्म हो जाती है, यह प्रभाव डैश कहलाता है। ऑप्शन ख चुंबकीय प्रभाव, ऑप्शन ख ऊष्मीय प्रभाव, ऑप्शन ग रासायनिक प्रभाव, ऑप्शन घ स्थिर वैद्युत प्रभाव। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ख ऊष्मीय प्रभाव। सत्रह नंबर क्वेश्चन है, किसी थर्मल पावर स्टेशन में होने वाली ऊर्जा का रूपांतरण डैश से होता है। ऑप्शन क ऊष्मा ऊर्जा से विद्युतीय ऊर्जा में, ऑप्शन ख प्रकाश ऊर्जा से विद्युतीय ऊर्जा में, ऑप्शन ग जल ऊर्जा से विद्युतीय ऊर्जा में, ऑप्शन घ सौर ऊर्जा से विद्युतीय ऊर्जा में। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन क ऊष्मा ऊर्जा से विद्युतीय ऊर्जा में। अठारह नंबर क्वेश्चन है, सौ ओम प्रतिरोध वाले उपकरण दो एम्पियर लेता है, उस उपकरण द्वारा ली गई शक्ति क्या है? ऑप्शन क 400 वाट, ऑप्शन ख 300 वाट, ऑप्शन ग 450 वाट, ऑप्शन घ 350 वाट। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन क 400 वाट। 19 नंबर क्वेश्चन है, किसी 1000 वाट के हीटर को 240 वोल्ट एसी सप्लाई से जोड़ा जाता है, हीटर के द्वारा ली गई धारा का मान डैश है। ऑप्शन क चार दशमलव जीरो जीरो छः एम्पियर, ऑप्शन ख चार दशमलव एक जीरो छः एम्पियर, ऑप्शन ग चार दशमलव एक छः जीरो एम्पियर, ऑप्शन घ चार दशमलव एक छः छः एम्पियर। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन घ चार दशमलव एक छः छः एम्पियर। बीस नंबर क्वेश्चन है, उस इलेक्ट्रिक हीटर का पावर इनपुट क्या होगा जो 250 वोल्ट सप्लाई स्रोत से 4 एम्पियर लेता है? ऑप्शन क 360 वाट, ऑप्शन घ 480 वाट, ऑप्शन घ ऑप्शन ग 720 वाट, ऑप्शन घ 960 वाट। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन घ 960 वाट। 21 नंबर क्वेश्चन है, 10 वोल्ट के किसी बैटरी के 5 ओम के प्रतिरोध से जोड़ा गया है तो प्रतिरोध से होकर प्रवाहित धारा डैश है। ऑप्शन क 50 एम्पियर, ऑप्शन ख 25 एम्पियर, ऑप्शन ग 4 एम्पियर, ऑप्शन घ 2 एम्पियर। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन घ 2 एम्पियर। 22 नंबर क्वेश्चन है, लैंप 200 वाट 250 वोल्ट का गर्म प्रतिरोध का मान ज्ञात कीजिए। ऑप्शन क 6250 ओम, ऑप्शन ख 625 ओम, ऑप्शन ग 3125 ओम, ऑप्शन घ तीन सौ बारह दशमलव पाँच ओम।
इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन घ तीन सौ बारह दशमलव पाँच ओम। तेईस नंबर क्वेश्चन है, विद्युत ऊर्जा का व्यावसायिक यूनिट क्या है? ऑप्शन क वाट घंटा, ऑप्शन ख किलो वोल्ट एम्पियर, ऑप्शन ग किलो वाट घंटा, ऑप्शन घ वोल्ट एम्पियर। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ग किलो वाट घंटा। चौबीस नंबर क्वेश्चन है, किस पदार्थ में यदि तापमान बढ़ाया जाता है तो प्रतिरोध घट जाएगा? ऑप्शन क टंगस्टन, ऑप्शन ख कार्बन, ऑप्शन ग नाइक्रोम, ऑप्शन घ मैगजीन। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ख कार्बन। पच्चीस नंबर क्वेश्चन है, किसी बारह ओम के प्रतिरोध को किसी साठ वोल्ट वाले डीसी स्रोत से जोड़ा जाता है, प्रतिरोध से होकर प्रवाहित धारा का मान परिकलित कीजिए। ऑप्शन क चार एम्पियर, ऑप्शन ख पाँच एम्पियर, ऑप्शन ग दस एम्पियर, ऑप्शन घ बारह एम्पियर। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ख पाँच एम्पियर। छब्बीस नंबर क्वेश्चन है, किसी पदार्थ के मीटर क्यूब या सेंटीमीटर क्यूब को दो विपरीत सतहों के बीच उत्पन्न प्रतिरोध को डैश कहा जाता है। ऑप्शन क आंतरिक प्रतिरोध, ऑप्शन ख विशिष्ट प्रतिरोध, ऑप्शन ग प्रतिरोध का नियम, ऑप्शन घ तुल्यकाली प्रतिरोध। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ख विशिष्ट प्रतिरोध। सत्ताईस नंबर क्वेश्चन है, किसी अर्धचालक पदार्थ के बाह्यतम कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? ऑप्शन क केवल पाँच, ऑप्शन ख केवल चार, ऑप्शन ग केवल तीन, ऑप्शन घ केवल एक। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ख केवल चार। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन है, अर्धचालक परमाणु के बाहरी कक्षा में कितने स्वतंत्र इलेक्ट्रॉन होते हैं? ऑप्शन क एक, ऑप्शन ख दो, ऑप्शन ग तीन, ऑप्शन घ चार। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन घ चार। जर्मेनियम तत्व के संतुलित इलेक्ट्रॉनों की संख्या डैश है। ऑप्शन क पाँच, ऑप्शन ख चार, ऑप्शन ग तीन, ऑप्शन घ दो। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ख चार। तीस नंबर क्वेश्चन है, एक सिलिकॉन परमाणु में इलेक्ट्रॉनों की संख्या डैश है। ऑप्शन क सात, ऑप्शन ख चौदह, ऑप्शन ग उनतीस, ऑप्शन घ बत्तीस। इसका राइट आंसर है ऑप्शन ख चौदह। इकतीस नंबर क्वेश्चन है, एल्यूमिनियम परमाणु में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? ऑप्शन क तेरह, ऑप्शन ख अठारह, ऑप्शन ग उनतीस, ऑप्शन घ तैतालीस। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन क तेरह। बत्तीस नंबर क्वेश्चन है, कौन सा नियम स्थिर तापमान पर धारा, वोल्टेज और प्रतिरोध में संबंध दर्शाता है? ऑप्शन क किरचॉफ का पहला नियम, ऑप्शन ख किरचॉफ का दूसरा नियम, ऑप्शन ग जूल का नियम, यहाँ पे मिसप्रिंट हुआ है, ऑप्शन घ विद्युत की मात्रा के जगह पर होगा ओम का नियम, तो इसका राइट आंसर होगा ओम का नियम। तैंतीस नंबर क्वेश्चन है, ओम के नियम कथन के अनुसार परिपथ धारा डैश के व्युत्क्रमानुपाती होती है। ऑप्शन क वोल्टेज, ऑप्शन ख प्रतिरोध, ऑप्शन ग विशिष्ट प्रतिरोध, ऑप्शन घ विद्युत की मात्रा। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ख प्रतिरोध। चौंतीस नंबर क्वेश्चन है, प्रतिरोध की इकाई डैश है। ऑप्शन क महो, ऑप्शन ख वोल्ट, ऑप्शन ग ओम, ऑप्शन घ एम्पियर। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ग ओम। पैंतीस नंबर क्वेश्चन है, चार बराबर प्रतिरोध श्रृंखला में जुड़े हुए हैं और उनका कुल प्रतिरोध 800 ओम है। जब वे समानांतर में जुड़े होते हैं तो कुल प्रतिरोध क्या होगा? ऑप्शन क 10 ओम, ऑप्शन ख 50 ओम, ऑप्शन ग 400 ओम, ऑप्शन घ 1600 ओम। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ख 50 ओम। छत्तीस नंबर क्वेश्चन है, एक सर्किट में 20 मिली एम्पियर की धारा 12 वोल्ट की आपूर्ति पर प्रतिरोध में बह रही है। जब वोल्टेज 24 वोल्ट तक बढ़ाया जाता है तो धारा क्या होगी? ऑप्शन क 20 मिली एम्पियर, ऑप्शन ख 30 मिली एम्पियर, ऑप्शन ग 40 मिली एम्पियर, ऑप्शन घ 60 मिली एम्पियर। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ग 40 मिली एम्पियर। सैंतीस नंबर क्वेश्चन है, विभवांतर को डैश द्वारा मापा जाता है। ऑप्शन क अमीटर, ऑप्शन ख ओमीटर, ऑप्शन ग वोल्टमीटर, ऑप्शन घ वाटमीटर। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ग वोल्टमीटर। अड़तीस नंबर क्वेश्चन है, विद्युत आवेश की एसआई इकाई डैश है। ऑप्शन क वोल्ट प्रति ओम, ऑप्शन ख एम्पियर प्रति सेकेंड, ऑप्शन ग वाट सेकेंड, ऑप्शन घ कूलम। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन घ कूलम। चालीस नंबर क्वेश्चन है, बिजली की मात्रा की इकाई डैश है। ऑप्शन क एम्पियर प्रति सेकेंड, ऑप्शन ख कूलम, ऑप्शन ग महो, ऑप्शन घ वाट सेकेंड। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ख कूलम। चालीस नंबर क्वेश्चन है, वाणिज्य विद्युत शक्ति की इकाई क्या है? ऑप्शन क एम्पियर घंटा, ऑप्शन ख किलोवाट घंटा, ऑप्शन ग किलोवाट, ऑप्शन घ एम्पियर सेकेंड। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ग किलोवाट। तो चलिए वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।